भारतीय सेना का गठन 1776 में ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा कोलकाता में किया गया था। 14 लाख से अधिक सक्रिय कर्मियों की संख्या के साथ Indian Army दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा armed force है। राष्ट्रपति के अंगरक्षक के रूप में जाने जाने वाली The President's Bodyguard भारतीय सेना की सबसे पुरानी और घुड़सवार रेजिमेंट है, जिसकी स्थापना 1773 में की गई थी। असम राइफल्स भारतीय सेना का सबसे पुराना अर्धसैनिक बल है, जिसकी स्थापना 1835 में हुई थी। उन्नीस साल की उम्र में भारतीय सैनिक Kamal Ram को द्वितीय विश्व युद्ध के बाद वीरता के लिए यूनाइटेड किंगडम का सर्वोच्च पुरस्कार विक्टोरिया क्रॉस दिया गया था। हिटलर को भारतीय सेना की Gorkha regiment में गहरी दिलचस्पी थी और उसे विश्वास था कि अगर मेरे पास गोरखा होते तो मैं पूरी दुनिया को जीत सकता था और हिटलर गोरखाओं को ब्लैक डेविल्स कहकर संबोधित करते थे। दोस्तों, Indian Army के बारे में ऐसे और आश्चर्यजनक तथ्य जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।